तो घंसेंगे हम पर, क्राएंगे पुलीस वाले पागल हो गए हैं, एक्सक्यूज भी सर, पुरे डिपार्टमेंट की इज़्दत मिट्टी में मिल जाएगी, तो अभी इस डिपार्टमेंट की इज़्दत कौन से आस्मान पे हैं, बेज़ती उसकी होती है जिसकी कोई जाए, और गलती से वो थाने में रिपोर्ट लिखाने आ जाए, तो उसके साथ ऐसा सलुक किया जाता है, जैसे वो खुद एक मुझरिम हो, तुम्हारी जीब कहां गटी, क्या वक्त था, तुम वहां पर क्या कर रहे थे, तुम्हारी जीब में पैसे कितने थे, अरे, तुम जीब का तरह कौन है, पांडू, अरे, नहीं, नहीं, पांडू तो गाउं गया हुए, राजु ने काटी होगी, तो राजु को बुलाया जाता है, उसे अरेस नहीं किया जाता, बलकि उससे अपना हिस्सा लिया जाता है, और ऐसा करने से हमारे पुलिस देपार्टमेंट की इज़्जत बहुत बढ़ जाती है, सुभा ऑफिस जाने की जल्दी में, कोई स्कूटर वाला गलती से सिगनल से थोड़ा आगे निकल जाए, तो खयामत आ जाती है, स्कूटर साइड में लगाओ, लाइसन्स दिखाओ, तुम्हारे स्कूटर की लाइट जल्ती है, हवाई ह टायर में, पेट्रोल हैं, ऐसे पूछतास करते हैं, जैसे वो बिचारा सिगनल नहीं, बॉर्डर क्रॉस करने की कोशिश कर रहा हूं, और ये सकती कानून के लिए नहीं की जाती, अपनी जेब के लिए की जाती है, बीस पचास जो भी मिल जाती है, और ऐसा करने से हमारे ड क्राइम अगर दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है, तो इसके जिम्मेदार हम हैं, कल तक लोगों की जेबे काटने वाला, आज लोगों के गले काट रहा है, तो इसके जिम्मेदार हम हैं, चरसकान जाग की तसकरी करने वाला, आज हत्यारों की तसकरी कर रहा है, तो इसके जि वेमेदार हम है। हर मैने की पहली तारीक को हम लोग तंखा लेने पहुंच जाते हैं UN कि याँ मेले से ! हम पैसे जंता के हैं उस जंता के जिसके साथ हम लोग तमीज से बात भी नहीं करते हैं जंदा ने देश की हफाज़त के लिए बॉर्डर पर जवानों को रखा है और समाज की हफाज़त के लिए हमें जवान तो अपना काम करते हैं लेकिन हम कारगिल में जब हमारे जवान शहीद हुए थे तो पूरा देश रोया था लेकिन जब एक पुलीस वाला मरता है तो अपनी इमेज बदलनी है ताकि लोग भी हमारे बारे में कुछ अच्छा कहें और ये सब पुलीस स्टेशन में मंदर बना डालने से या दिवारों पर अच्छी अच्छी लाइन लिक डालने से नहीं होगा हमें कुछ करना होगा मुझरिमों को इस वर्दी की ताकत बतानी ह होगी चाहे वो छोटा मोटा पॉकेट बार हो या असरदार और अमीर शक्र सिंधानिया हो तभी जाकर ये जनता हम से जुड़ेगी और हमारी इज्दत करेगी ओके यू कन परसीड